बल्लू? So, now we will plot a line where अमको line प्लांच अमाउंट जोना थिपो plunging direction जोना थिपो Suppose line 1 आची 30 degree plunge amount towards 110 degree Okay, I would a line आची Suppose 40 degree plunge amount towards 60 degree 060 degree 060 degree जहा तक हमें लेखी परिएंग, north 60 degree isht 110 जहा, इमें थाउ letky परिवगया काहं लेखी परिवएंग, south 70 degree isht इमें थाउल ! So, first same procedure आउमें करिएंग, आउमें periphery यागे ड्राव करिवएंग Edinburgh drawing ड्राव करिवेंग okay periphery जातल्pt आउमेंग, ढ्राव करिवेंग द्यान ने ड्रा करें जम्यति हमोरो आउटसाइड को जीब्ब नी गणिबार्ड मोरो जाओ को, आउटसाइड को है तो पेरिकरी ड्रा करें सल्ला भिस आपे, हम्मे काँ करिवा यह ना न न दर सौ ध मार्किंग करिवा न दलBay East, West अमें मार्किंग कोरदेले East, West, North, South आम बच्छा हमें देखिया Fast Line का ओँदेची 30 degree अला plunge amount को direction ना 110 direction ना 110 direction 110 direction कोड़ा, एट आता 90, एट आला 100, एट आला 110, एट आला 110 degree 110 direction ना केते देजी plunge ना 30 degree, तो हमें 110 को East कोड़ानी दवा, आउ 30 degree count कोरदवा, 10, 20 and 30 तो एट आता 30 degree हला, एट आता पोइंट आम कोली solid dot कोली, that is the line 1 ओके, that is the line 1 पून यामें द्रा करिवा काणो, line टा सबबले गोटे point रेप्रेजेंट हवा and line 2 केमति द्रा करिवा, plunge amount देची 40 degree, एठी फास्ट पून आमा 30 थिला, एठी 40 degree देची 0, 60 degree, 0, 60 degree मैंने काणो, north रू 10, 20, 30, 40, 50, 60 so this is 0, 60 degree, 0, 60 degree मैं काणो गरिवा, एगें लीस्ट कुन आया सिवा, plunge amount देची 40 degree so 10, 20, 30, 40, 30, 40 मैं द्रा करदवा and this will be the line 2 this is the method to draw the lines, मुईट ही दीट द्रा द्रा करिची, तामें बने देखिवा, एम थी आमा को देखा जिवा these two points will represent two lines the lines